भाषाई आंदोलन जो अभी चल रहा है उस पर आपका क्या कहना है?
आज भाषाई आंदोलन चल रहा है जिसकी सरकार ज़बरदस्ती जो है थोप दिया है, और जो नागपुरी भाषा है, जो jharkhand के भाषा है, उस भाषा को भी उचित सम्मान नहीं मिला है, और जो जो बाहरी भाषा है उसको ज़बरदस्ती थोपा जा रहा है। तो इसके लिए हम लोग भी बहुत सारा आंदोलन किए हैं। अभी नागपुरी हो हो खड़िया, मुंडारी, संथाली और ऐसे भाषा को तो अभी उचित दर्जा मिला नहीं है, और जो है बाहरी भाषा को इसमें थोप करके जो लोकल भाषा है उसका अपमान करने का प्रयास किया जा रहा है, और जानबूझ करके सरकार ने इस विवाद को खड़ा कर दिया है ताकि विकास पे कोई लोग मतलब जो है आवाज़ ना उठा पाए, सवाल ना करे। अभी बहुत सारे नौजवान बेरोजगार है, अभी सड़क नहीं है, नाली नहीं है, अभी पानी है, बिजली का समस्या है, इस तरह का समस्या थी, इसमें आंदोलन होना चाहिए। अभी भाषा विवाद जो है वो जानबूझ करके इसमें भोजपुरी, मगही, अंगिका अंगिका और अन्य भाषा को जो है ज़बरदस्ती इसमें सरकार विवाद खड़ा कर दे रही कर दी है। आने वाला दिन में हम लोग भी विरोध में मेन रोड में उतरे थे और इसका प्रतिकार किए थे कि जो है लोकल भाषा जो है वो मुंडा, खड़िया, इसको जो है उचित सम्मान दिया जाए। ज़रूर ला, लागू होना चाहिए। jharkhand जिस जिस मकसद से आपका अलग हुआ है, बिहार से jharkhand जब अलग हुआ था तो उसमें लोगों का सोच सोचना था यहाँ का कि यहाँ हमारी भाषाएं होगी, हमारी सांस्कृतिक होगी, यहाँ स्थानीय नीति लागू होगा, यहाँ उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू होगा, जल जंगल जमीन बचेगा। लेकिन यहाँ क्या है, देख रहे हैं ना जल जंगल जमीन बच रहा है, ना स्थानीय नीति लागू है, ना उन्नीस सौ बत्तीस लागू है। और जो हेमंत सरकार ने कहा था कि हमारी सरकार बनेगी तो हम लोग उन्नीस सौ बत्तीस को लागू करेंगे, स्थानीय नीति स्पष्ट करेंगे, लेकिन आज बाईस साल होने जा रहा है सर थी राज्य को अलग हुए, लेकिन आज तक तो ऐसी बात नहीं है, ना स्थानीय नीति परिभाषित है, ना तो नियोजन नीति परिभाषित है। यहाँ के बेरोजगार लोग सड़कों पर घूम रहे हैं।
क्या आपको ऐसा लगता है कि सरकार मांगों पर विचार करेगी?
विचार करना है, इसको मजबूरी है सरकार को विचार करना, नहीं करेगी तो जनता है सड़क पर उतर के अपना हक अधिकार को लड़ के लेना जानती है, और आंदोलन हो ही रहा है, आप देख रहे हैं। अगर सरकार विचार नहीं करेगी तो आने वाला दिनों में फिर सरकार को ये जो जनता है जवाब देगी। मेरा यही कहना है कि जल्द से जल्द स्थानीय नीति पर परिभाषित करें, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लागू करें। हम लोग आंदोलन करेंगे, जैसे जनता आंदोलन कर रही है उसी में हम लोग भी आंदोलन करेंगे।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।